हेलो गाइस, आप सभी का स्वागत है हमारे online web tutor चैनल पे। मैं हूं संजय। हम जो कोर्स कंटिन्यू करें वो है Laravel 8 framework tutorial and this is our part number 77। इस वीडियो सेशन में गाइस हम बात करेंगे handle model events by Laravel events and listeners. मेरी एक रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पे नए हो, सब्सक्राइब नहीं किया है, फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आने वाले वीडियोस की लेटेस्ट अपडेट आपको मिलती रहे। सो लास्ट वीडियो सेशन में गाइस हमने जो टॉपिक डिस्कस किया था वो था handle model events by Laravel events. उसी टॉपिक में थोड़ा हम और आगे डिस्कस करने वाले हैं। इस बार हम मॉडल इवेंट्स को हैंडल करेंगे Laravel events and listeners classes के थ्रू। इसका मतलब Laravel events, Laravel listeners, इन दोनों के कॉम्बिनेशन से हम मॉडल इवेंट्स को हैंडल करने वाले हैं। अगर आपने वीडियो यहीं से स्टार्ट किया है, आपको कुछ भी समझ नहीं आ रहा है, आप पिछले दो वीडियोस को देख सकते हैं जहां पर हमने मॉडल इवेंट्स क्या होते हैं, उनका क्या रोल होता है, किस तरीके से उनको यूज़ कर सकते करते हैं या लारावेल इवेंट्स के थ्रू कैसे उनको हैंडल करते हैं, काफ़ी कुछ हमने डिस्कस किया है। मैं जाऊंगा एडिटर पे। सो, पिछले वीडियो सेशन में गाइज हमने अपने device.php, ये एक मॉडल है, इस मॉडल में हमने एक प्रोटेक्टेड वेरिएबल डिफाइन किया था कॉल्ड डिस्पैचेस इवेंट्स। ये एक एरे वेरिएबल था और इसके अंदर हमने मॉडल इवेंट्स और उनके लारावेल इवेंट्स क्लासेस के थ्रू अटैचमेंट की थी। इस वीडियो सेशन में हम Laravel Listeners को इंक्लूड करने वाले हैं। सो बेसिकली ये जो वीडियो है ये कंटिन्यूएशन है हमारे प्रीवियस वीडियो का। अगर आपको मॉडल इवेंट्स के बारे में नहीं पता है, मैं आपको थोड़ा बता दूं। Model events are those events which triggers on a specific operation by Laravel model. अगर लारावेल मॉडल को यूज करके आप कोई भी ऑपरेशन करते हो, either create operation, update, delete, list, कोई भी ऑपरेशन करते हो, हर ऑपरेशन के पहले एक हमारा मॉडल इवेंट फायर होता है। ये सारे मॉडल इवेंट्स कहाँ अवेलेबल होते हैं? ये सारे मॉडल इवेंट्स हमारे लारावेल मॉडल्स के लाइफ साइकिल में अवेलेबल होते हैं। अगर सपोज आपने मॉडल को यूज करके डेटा को क्रिएट किया है, सो फॉर क्रिएट ऑपरेशन हमारे पास दो इवेंट्स अवेलेबल होते हैं। लाइक फॉर क्रिएट, एक होता है जो क्रिएट करने के पहले जिसको हम बोलते हैं क्रिएटिंग, और एक क्रिएट होने के बाद मीन्स आपका डेटा सेव हो चुका है, सेव होने के बाद जो दूसरा मॉडल इवेंट फायर होगा दैट इज क्रिएटेड। इसी तरीके से आप अगर आपने कोई भी डेटा को अपडेट किया है तो अपडेटिंग, अपडेटेड, अगर आपने डेटा को डिलीट किया है डिलीटिंग, डिलीटेड, और भी काफ़ी सारे हमारे मॉडल इवेंट्स हैं जिसके बारे में हमने लास्ट वीडियो सेशन में डिस्कस किया है।
So last video session में हमने हमने क्रिएटिंग, क्रिएटेड, अपडेटिंग, अपडेटेड इन सारे मॉडल इवेंट्स के लिए हमने Laravel इवेंट्स क्रिएट किया था। अगर मैं किसी भी इवेंट को ओपन करूं और जो इवेंट्स हमने क्रिएट किया था, इनको क्रिएट करने के बाद हमारे ऐप फोल्डर में एक फोल्डर अवेलेबल था कॉल इवेंट्स। सो जब भी हमारा क्रिएटिंग मॉडल इवेंट ट्रिगर होगा, ये लारा Laravel event class call होगी और ये जो इवेंट है वो अवेलेबल होगा हमारा इवेंट्स फोल्डर में डिवाइस क्रिएटिंग इवेंट डॉट पीएचपी और इसके अंदर हमने कंस्ट्रक्ट मेथड के अंदर हमने लॉग मेंटेन किया था। अगर आप लॉग के बजाय कोई दूसरा कॉन्सेप्ट इंप्लीमेंट करना चाहते हो, आप उसे इंप्लीमेंट कर सकते हो। सो, सबसे पहले हम Laravel Listeners को क्रिएट करेंगे। सो, मैं पहले बता दूं लिसनर्स क्या होते हैं। लिसनर्स एक मीन्स आप कह सकते हो क्लासेस होते हैं हमारे Laravel एप्लीकेशन में जो किसी पर्टिकुलर इवेंट को लिसन करते हैं। लिसन इन द सेंस सुनना। वो लिसनर्स क्लास किसी पर्टिकुलर इवेंट को लिसन करते हैं और अपने आप को एक्टिवेट करते हैं। सो लिसनर्स क्लासेस को क्रिएट करने के लिए हम PHP artisan command use करने वाले हैं, क्योंकि PHP artisan command के थ्रू मेक लिसनर्स कमांड को यूज करके हम लिसनर्स क्लासेस को क्रिएट करेंगे। सो अगर मैं जाऊं टर्मिनल पे, सबसे पहले डेवलपमेंट सर्वर क्लोज करूंगा और अगर मैं टाइप करूं PHP artisan, सो यहाँ पर जो हमारे पास कमांड पैलेट अवेलेबल है, अगर मैं जाऊँ मेक सेक्शन में, इस मेक सेक्शन में आप देख सकते हैं हमारे पास एक कमांड है को कॉल्ड मेक कोलोन लिसनर। अब ये क्या करती है, it create a new event listener class. ये किसी इवेंट को लिसन करने का क्लास क्रिएट करती है। सो, यहाँ पर हम अगर दो एग्जाम्पल के साथ जाएं, for example creating and created. So सबसे पहले हम इस creating means device creating event को लिसन करने के लिए एक लिसनर क्लास क्रिएट करने वाले हैं, क्योंकि हमारा ये इवेंट क्लास है। Back to terminal. So PHP, अगर मैं मेक लिसनर वाले कमांड को कॉपी कर लूं, make listener copy. So PHP सबसे पहले मैं क्लियर करूंगा PHP artisan make listener. अगर आपको इसका हेल्प मैनुअल देखना हो, simple type help, press enter. So कौन कौन से ऑप्शंस अवेलेबल हैं इस कमांड के साथ, क्या क्या आप यूज कर सकते हो, वो सारे डिस्क्रिप्शन अब अवेलेबल हैं। सो सिंपली अगर हमने कमांड यूज किया है PHP artisan make listener, उसके बाद हमें पास करना है एक नेम आर्गुमेंट, जो क्या है basically name, the name of the class. इसके बाद हमारे पास काफ़ी सारे ऑप्शंस हैं जो कि हम यूज़ कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल हम यूज़ करने वाले हैं माइनस ई या माइनस माइनस इवेंट। इसका मतलब जो लिसनर क्लास हम क्रिएट करने वाले हैं वो कौन से इवेंट के लिए है। सो मैं क्लियर करूंगा क्योंकि हम एक लिसनर क्लास क्रिएट करने वाले हैं। So PHP artisan make listener, और अगर मैं कहूँ डिवाइस क्रिएटिंग इवेंट लिसनर, ये हमारा क्लास नेम हुआ। साथ ही साथ हम कौन से इवेंट के लिए क्रिएट करना चाहते हैं, सो इवेंट जो क्लास है हमारा वो है डिवाइस क्रिएटिंग इवेंट। मैं इसे कॉपी करूंगा, टर्मिनल पे जाऊंगा और हम यहाँ इसे पेस्ट कर देंगे। अगर मैं पूरे कमांड को कॉपी कर लूं, स्लाइड पे जाऊं, एक न्यू टैब में पेस्ट करूं, सो ये है हमारा complete command PHP artisan make listener। ये है हमारा लिसनर क्लास नेम और ये कौन से इवेंट के लिए हमने क्रिएट किया है, डिवाइस क्रिएटिंग इवेंट। मैं जाऊंगा टर्मिनल पे और अगर हम एंटर प्रेस करते हैं लिसनर क्लास क्रिएट हो चुका है। इसी तरीके से PHP artisan make listener, हम एक और लिसनर क्लास क्रिएट करने वाले हैं for event called device created event. So सबसे पहले मैं इस इवेंट क्लास को कॉपी करूंगा, टर्मिनल पे जाऊंगा, ये होगा हमारा डिवाइस क्रिएटेड इवेंट लिसनर और जो इवेंट अटैच होने वाला है that is device created event. अगर मैं एंटर प्रेस करूं सो हमारा लिसनर क्रिएट हो चुका है। सो लिसनर्स क्रिएट करने के पहले हमारे पास कोई भी फोल्डर अवेलेबल नहीं होगा लिसनर्स के नाम से, बट जैसे ही हमने कोई लिसनर क्रिएट किया है अपने इवेंट को लिसन करने के लिए, उसी तरीके से हमारे पास ऐप फोल्डर के अंदर एक लिसनर्स फोल्डर भी अवेलेबल होगा। जैसा कि हमने डिस्कस किया था इवेंट्स के केसेस में कि जब हमने इवेंट्स क्रिएट नहीं किया था हमारे ऐप फोल्डर में इवेंट्स फोल्डर अवेलेबल नहीं था। जैसे ही हमने इवेंट्स क्लासेस भी क्रिएट किए उसी तरीके से ऑटोमेटिकली ये इवेंट फोल्डर भी क्रिएट हुआ था। सो, अगर मैं चाहूँ लिसनर्स फोल्डर में हमारे पास दो लिसनर्स क्लासेस अवेलेबल हैं, device created event listener, device creating event listener. अब इन दोनों क्लासेस में हमारे पास एक कंस्ट्रक्ट मेथड है, एक हैंडल मेथड है। सो, इस इवेंट को हैंडल करने के लिए हमारे पास इस लिसनर में हैंडल मेथड अवेलेबल है। सो, जब भी हम मॉडल के थ्रू कोई डेटा को क्रिएट करने वाले हैं, सो क्रिएट करने के पहले जो मॉडल इवेंट ट्रिगर होगा दैट इज क्रिएटिंग, उसके बाद हमारा ये इवेंट क्लास फायर होगा called device creating event class, और उसके बाद इसके लिए हमने एक लिसनर बनाया हुआ है। जैसे ये क्लास ट्रिगर होगी ऑटोमेटिकली ये इवेंट लिसनर क्लास की हैंडल मेथड फायर होगी। और इस हैंडल मेथड के अंदर अगर हमने कोई भी लॉजिक इंप्लीमेंट किया है, आइदर आप लॉग मेंटेन कर सकते हो या एप्लीकेशन के कोई भी एस्पेक्ट को यहाँ पर अगर उस लॉजिक को इंप्लीमेंट करोगे वो एग्जैक्टली रन होगी। सो, यहाँ पर हमने इवेंट्स क्रिएट किया हुआ है, लिसनर्स भी क्रिएट कर लिया है, बट हमारे इवेंट्स क्लासेस को इस लिसनर क्लासेस के बारे में अभी नहीं पता है। सो हम कैसे बताएंगे अपने इवेंट्स क्लासेस को कि इनके एसोसिएटेड लिसनर्स हमने क्रिएट किए हैं। सो जब भी आप ट्रिगर होगे आपको लिसनर क्लासेस को कॉल करना है। सो सिंपल, हम उसके लिए जाएंगे अपने प्रोवाइडर्स फोल्डर में। हमारे प्रोवाइडर्स फोल्डर में एक फाइल अवेलेबल होगा कॉल्ड इवेंट सर्विस प्रोवाइडर। इस event service provider class file में हमारे पास एक वेरिएबल अवेलेबल है कॉल्ड प्रोटेक्टेड लिसन। सो यहाँ पर इस एरे वेरिएबल के अंदर हम अपने इवेंट्स और उसने और उनके लिसनर्स को रजिस्टर करने वाले हैं। सो यहाँ पर मैं जाऊँगा, सबसे पहले हम रजिस्टर करने वाले हैं app events device creating event. Device creating event ये हमारा क्लास है, ये इवेंट क्लास है, हम उसको रजिस्टर करने वाले हैं, इट्स अ क्लास। और इसको रजिस्टर करने वाले हैं कौन से इवेंट के साथ, ऐप लिसनर्स, और हमारे पास अवेलेबल है device creating event listener. So basically जब भी हमारा device created event class fire हो, ऑटोमेटिकली ये फाइल मीन्स ये क्लास फाइल उसे लिसन करेगी। उसी तरीके से जो नेक्स्ट इवेंट क्लास है हमारा app events device created event, ये क्लास है। उसके बाद जो इसे लिसन करने वाला है वो app listeners device created event listener. अब ये जो पाथ है ये पाथ क्या है? सो ये जो डिवाइस क्रिएटिंग इवेंट है, ये जो क्लास फाइल है वो अवेलेबल कहाँ है? सो आप अगर पाथ देखोगे इसके नेम स्पेस को, मैं चाहूँगा किसी भी इवेंट क्लास में डिवाइस क्रिएटेड इवेंट। सो ये जो क्लास फाइल है वो ऐप फोल्डर के अंदर इवेंट्स के अंदर अवेलेबल है। सो दैट्स वाई इसका जो पाथ बनेगा वो होगा app events device created event. So successful तरीके से गाइस हमने दो इवेंट क्लासेस के दो लिसनर्स क्रिएट किए, हमने उनको अटैच भी किया है। सो, अगर मैं इस अपडेटिंग अपडेटेड को रिमूव कर दूं, हम एक एग्जांपल के साथ जाएंगे फॉर क्रिएट ऑपरेशन। सो अब उसके बाद हम जाएंगे अपने लिसनर्स क्लासेस के अंदर, और उसके पहले अगर मैं जाऊं इवेंट्स फाइल में, लाइक डिवाइस क्रिएटेड इवेंट, यहाँ पर हमने लॉग मेंटेन किया था। अगर मैं इसे रिमूव कर दूं, ये लॉग मेंटेन हमने पिछले वीडियोस में किया था। अगर मैं इस लॉग फसाद को भी रिमूव कर दूं, डिवाइस क्रिएटिंग इवेंट, यहाँ पर भी सेम हमने लॉग मेंटेन किया था, हम इसे रिमूव कर देंगे, हम इसे रिमूव कर देंगे। सो अब हमारे पास बिल्कुल फ्रेश तरीके से device creating event dot P H P class file available है and device created event class available है, और इस इवेंट क्लासेस को हमने अपने लिसनर्स के साथ अटैच कर दिया है। सो, हम जाएंगे सबसे पहले listeners called device creating event listener, जो फायर होगी हमारे क्रिएटिंग मॉडल इवेंट पे। अब इसके हैंडल मेथड के अंदर जाऊं, इसी तरीके से फॉर एग्जांपल हम लॉग मेंटेन करने वाले हैं, सो लॉग एक फसाड क्लास है, हम लॉग के फसाड क्लास से इन्फो मेथड को यूज करने वाले हैं। सो लॉग इन्फो और इसके अंदर मैं कहूँ डिवाइस क्रिएटिंग लिसनर, मैं सेव कर दूंगा। अब डिवाइस क्रिएट करने के बाद अगर हमने कोई डेटा सेव कर लिया है, डिवाइस डेटा को सेव करने के बाद जो अगला मॉडल इवेंट फायर होगा दैट इज क्रिएटेड, और क्रिएटेड मॉडल इवेंट के बाद अगर मैं ओपन करूं device.php अपना model class, so data save करने के बाद हमारा मॉडल इवेंट फायर हुआ कॉल क्रिएटेड। इस क्रिएटेड मॉडल इवेंट के फायर होने के बाद हमारे ये इवेंट क्लास कॉल होगी कॉल डिवाइस क्रिएटेड इवेंट, और जो डिवाइस क्रिएटेड इवेंट है उसको हमने अटैच किया है अपने device created event listener. So हम इस लिसनर फाइल को ओपन करने वाले हैं। सो मैं जाऊंगा listeners folder, device created event listener, हम लॉग मेंटेन करने वाले हैं। सो यूज लॉग, ये एक फसाड क्लास है, हम जाएंगे हैंडल मेथड के अंदर। सो लॉग हम यूज करने वाले हैं info method, so device created listener. Simple है, यहाँ पर हम समझने के लिए हमने सिंपल सा मैसेजेस लॉग किया है, आप अपने कॉन्सेप्ट्स को इम्प्लीमेंट कर सकते हो। सो सक्सेसफुल तरीके से गाइस हमने मॉडल इवेंट क्रिएटिंग और क्रिएटेड पे अपने Laravel event as well as event listener दोनों को प्रिपेयर कर लिया है। हम डेवलपमेंट सर्वर स्टार्ट करने वाले हैं। सो PHP artisan serve, मैं जाऊंगा ब्राउजर पे, ये हमारा वो डिवाइस क्रड एप्लीकेशन जो इसी प्लेलिस्ट में हमने कुछ वीडियोस पहले बनाया था। सो हम क्रिएट क्लिक करेंगे ऐड डिवाइस और हम यहाँ पर डिवाइस क्रिएट करने वाले हैं। सो एक और बात मैं बता दूं, अगर आपको लॉग्स के बारे में नहीं पता है लारावेल में, तो आप कोई भी लॉग क्रिएट करोगे बाय डिफ़ॉल्ट लारावेल के जो लॉग्स होते हैं वो सेव होते हैं हमारे स्टोरेज फोल्डर में, लॉग्स फोल्डर में, laravel.log फाइल में। इस फाइल के अंदर आपके सारे एप्लीकेशन के लॉग्स मेंटेन होते हैं। अगर आप चेंज करना चाहते हो, आप कस्टम तरीके से भी लारावेल के लॉग्स फाइल क्रिएट कर सकते हो। सो हम बाय डिफ़ॉल्ट हम इसी फाइल में स्टोर करने वाले हैं। सो मैं जाऊंगा ब्राउज़र पे, एक डिवाइस क्रिएट करने वाले हैं। सो अगर मैं कहूँ डिवाइस 500, इट्स एन एग्जाम्पल, हम एक डिवाइस नेम पास कर रहे हैं, it's status active, click on submit, device created successfully. अगर मैं जाऊँ एडिटर पे laravel.log, सो इस लॉग में हमारे पास डिवाइस क्रिएटिंग लिसनर कॉल हो गया है, लेकिन डिवाइस क्रिएटेड लिसनर कॉल नहीं हुई है। हमें इस एरर को चेक करना होगा। सो, यहाँ पर हमने दो लिसनर्स क्रिएट किए थे, एक device creating, device created, but जो हमारा लिसनर था पहला वाला दैट इज डिवाइस क्रिएटिंग, वो फायर हुई है, दूसरे वाली फायर नहीं हुई है। सो, उसके लिए मैं जाऊंगा इस डिवाइस क्रिएटेड इवेंट लिसनर पे और यहाँ पर ये मैसेजेस हमने राइट किया था।
और मैं जाऊंगा सबसे पहले device.php मॉडल फाइल पे। ये हमारा क्रिएटेड मॉडल इवेंट है, device created model event class file, ये हमारा इवेंट क्लास है और इस इवेंट क्लास को हमने अटैच किया है अपने लिसनर क्लास के through by using event service provider. So मैं इवेंट सर्विस प्रोवाइडर ओपन करने वाला हूँ और ये रही हमारे डिवाइस क्रिएटिंग और ये सेकंड वाला है दैट इज डिवाइस क्रिएटेड। यहाँ पर जो एक एरर है गाइस दैट इज हमने ऐप स्मॉल में लिखा हुआ हमें इस कैप्स में करने वाले हैं। So app events device created. अब जाकर ये model event means Laravel event हमारे Laravel Listener के साथ अटैच हुई है। So this was our error. मैं इसे सेव कर दूंगा, ब्राउजर पे जाऊंगा, हम इसे रिलोड करने वाले हैं। एड डिवाइस, अगर मैं कहूँ sample 1122, this is device name, click on submit, device created successfully. मैं जाऊंगा ये अपने एडिटर पे और हम ओपन करने वाले हैं laravel.log and successfully guys हम देख सकते हैं device creating listener and device created listener. इसी तरीके से सेम एग्जांपल को आप कंटिन्यू कर सकते हो। फॉर एग्जांपल लाइक हमने जो भी डिवाइस यहाँ से क्रिएट किया है, अगर इनके इन्फॉर्मेशन को अगर रिट्राइव करना हो, क्योंकि अभी अभी हमने मीन सिंपल लॉग मेंटेन किया है। इसी तरीके से अगर डेटा भी गेट करना चाहते हो, सो सिंपली सबसे पहले मैं जाऊंगा device.php क्रिएटिंग के केस में जो भी डेटा रिट्राइव करना चाहते हैं इस Laravel event के पास Laravel मॉडल का इंस्टेंस अवेलेबल होगा। सो उस इंस्टेंस के थ्रू हम डेटा को रीड कर सकते हैं। सो मैं जाऊंगा device creating event, device creating event dot P H P और इस Laravel event पे मैं क्या करूंगा, सबसे पहले एक वेरिएबल डिफाइन करने वाले हैं। So let's public device device, और जैसा कि हमने डिस्कस किया इसके पास एक मॉडल का इंस्टेंस अवेलेबल होगा इस Laravel event के पास। So use device, this is our model. हम यहाँ मॉडल का इंस्टेंस पास करने वाले हैं। सो डिवाइस, और ये रहा हमारा मॉडल का इंस्टेंस, और हमने जो वेरिएबल डिफाइन किया है डिवाइस के नेम से, उस वेरिएबल के अंदर हम इंस्टेंस के वैल्यू को इनिशियलाइज करने वाले हैं। और सिंपली जो लिसनर क्लास फाइल है वो उस इवेंट को फॉलो करता है। So simply this device variable is also available to listener class. ये डिवाइस वेरिएबल वहां अवेलेबल होगा। सो सिंपली अगर मैं चाहूँ device creating event listener, so यहां पर सिंपल अगर मैं कहूँ इवेंट ये इवेंट जो कि इंस्टेंस है हमारा डिवाइस क्रिएटिंग इवेंट क्लास का, इस ऑब्जेक्ट के थ्रू हम वेरिएबल को एक्सेस करने वाले हैं, दैट इज डिवाइस। ये जो इंस्टेंस है वो इस क्लास का इंस्टेंस है और इस क्लास के इंस्टेंस के थ्रू हमने डिवाइस वेरिएबल को एक्सेस किया है। सो सिंपल इसी तरीके से अगर मैं जाऊं device.php, जब हमने कोई डेटा सेव कर लिया है, सेव करने के बाद डिवाइस क्रिएटेड इवेंट फायर होगी, इसके पास भी मॉडल का इंस्टेंस अवेलेबल होगा। सो मैं जाऊंगा अपने दूसरे event class that is device, device created event, इसके पास भी डिवाइस का ऑब्जेक्ट अवेलेबल होगा। सो डिवाइस, मैं कंस्ट्रक्ट के अंदर जाऊंगा, ये रहा हमारा डिवाइस मॉडल, डिवाइस इंस्टेंस। हम एक वेरिएबल डिफाइन करेंगे पब्लिक डिवाइस, आप किसी और नाम का वेरिएबल डिफाइन कर सकते हो। So public device, so this device equals to model instance. और ये वेरिएबल को हम एक्सेस कर लेंगे अपने इवेंट लिसनर क्लास फाइल में। So device created event listener, ये रहा हमारा इवेंट लिसनर। सो इस ऑब्जेक्ट को हेल्प करके हम इस ऑब्जेक्ट को हेल्प करके हम डिवाइस वेरिएबल को एक्सेस करेंगे। सो सिंपली यहाँ पर हमने क्रिएटेड इवेंट को भी लिसन किया और मॉडल के थ्रू उसके वैल्यू को एक्सेस किया। सो अगर मैं सेव कर दूं, ब्राउजर पे रीलोड करूं, एक हम न्यू डिवाइस क्रिएट करने वाले हैं। So new device, click on submit, device created. मैं जाऊंगा laravel.log फाइल पे, यहाँ पर आप देख सकते हो toggle word wrap. So device creating listener, device creating listener हमारा इवेंट फायर हुआ। यहाँ पर जो वैल्यू है न्यू डिवाइस स्टेटस 1 हमने पास किया है और ये डिवाइस हमारे डेटाबेस में सेव हुई है, जहां पर वैल्यूज के साथ साथ अपडेटेड एट और क्रिएटेड एट वैल्यू भी सेव हुई है। सो ये था गाइस कि मॉडल इवेंट को हम Laravel events as well as Laravel listener के यूज करके कैसे हम हैंडल कर सकते हैं। यहाँ पर हमने सिर्फ क्रिएट फंक्शनैलिटी के ऊपर बात किया, like for creating and created model event. आप उसी तरीके से आप updating, updated, deleting, deleted in model events के साथ भी जा सकते हो। So for this video session guys, thank you for watching and have a great day.